नमस्कार, मैं हूँ प्रवीण और आप सभी का स्वागत है NewsClick के शो डेली राउंडअप में। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। लाखों स्कीम वर्करों की देशव्यापी हड़ताल आज। असम में दशकों से खेती कर रहे मुस्लिम किसान Darang जिले में अपनी ही जमीन से बेदखल, गोलीबारी में तीन की मौत। दिल्ली कोर्ट ने दंगों के मामलों में गिरफ्तार 10 आरोपियों को डिस्चार्ज किया। दिल्ली की Rohini Court में शूट आउट, गैंगस्टर जितेंद्र गोगी की हत्या। और आखिर में हम बात करेंगे कोरोना अपडेट की। देश में 24 घंटों में इकतीस हजार से ज्यादा नए मामले, 318 मरीजों की मौत। सबसे पहले बात स्कीम वर्करों की हड़ताल के बारे में। देश भर के स्कीम वर्कर संयुक्त रूप से आज देशव्यापी एक दिवसीय हड़ताल पर हैं। स्कीम वर्कर में मुख्यतः आंगनवाड़ी, आशा, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन और मिड डे मील कर्मी शामिल हैं। इस हड़ताल का आह्वान अखिल भारतीय संयुक्त समिति ने किया है। आंगनवाड़ी वर्कर्स एवं हेल्पर्स यूनियन संबंधित सीटू ने अपने बयान में बताया कि अखिल भारतीय आह्वान के तहत 24 सितंबर को हिमाचल प्रदेश में पूर्ण हड़ताल रहेगी। इस दौरान सभी आंगनवाड़ी केंद्र बंद रहेंगे। व शिमला, रामपुर, रोहन, ठियोग, बसंतपुर, सोलन, अर्की, नालागढ़, हमीरपुर, नादौन, धर्मशाला, गगरेट आदि स्थानों पर योजना कर्मी अपनी मांगों को लेकर सड़कों पर उतरकर जबरदस्त प्रदर्शन किया। यूनियन अध्यक्षा नीलम जसवाल व महासचिव वीना शर्मा ने अपने एक संयुक्त बयान में कहा कि आंगनवाड़ी कर्मियों की मांगों में प्री प्राइमरी में 100% नियुक्ति, इस नियुक्ति में 45 वर्ष की शर्त खत्म करने, सुपरवाइजर नियुक्ति के लिए भी भारतवर्ष के किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय की डिग्री को मान्य करने, वरिष्ठता के आधार पर मैट्रिक व ग्रेजुएशन पास की सुपरवाइजर में तुरंत भर्ती करने, सरकारी कर्मचारी के दर्जे, हरियाणा की तर्ज पर वेतन देने, रिटायरमेंट की आयु 65 वर्ष करने की मांग, नंद घर बनाने की आड़ में आईसीडीएस को वेदांता कंपनी के हवाले करके निजीकरण की साजिश, direct benefit transfer, Poshan tracker app और 30% बजट कटौती जैसी मांगे शामिल हैं। उन्होंने केंद्र व प्रदेश सरकार को चेताया है कि अगर आईसीडीएस का निजीकरण किया गया व आंगनबाड़ी वर्कर्स को नियमित कर्मचारी घोषित न किया गया तो आंदोलन को और भी तेज करना होगा। अब बात करते हैं असम की, जहां से हैरान करने वाली घटना सामने आई है। असम पुलिस की ओर से Darang जिले के गोरूखुटी में मुस्लिम परिवारों को बेदखल करने से गुरुवार को हालात ने एक खतरनाक मोड़ ले लिया, जिसमें पुलिस की गोलीबारी में कम से कम 3 लोगों की मौत हो गई है। अपुष्ट रिपोर्टों में कहा गया है कि मरने वालों की संख्या ज्यादा भी हो सकती है। सूत्रों ने बताया कि स्थानीय लोगों की ओर से हुई इस पुलिस कार्रवाई के विरोध में इलाके में तनाव है।
असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा के सोशल मीडिया हैंडल से पता चलता है कि 20 सितंबर को Darang जिले के धौलापुर नंबर एक और धौलापुर नंबर तीन गाँवों में 800 परिवारों को उनके उनके घरों से बेदखल करने पर शर्मा यानी खुश लग रहे हैं। उन्होंने शिष्टता के साथ ही की गई इस बेदखली को लगभग साढ़े चार हजार बीघा जमीन की सफाई करार दिया, जहां ये परिवार हर साल बाढ़ आने के बावजूद दशकों से खेती कर रहे थे। राज्य में काम कर रहे अल्पसंख्यक अधिकार संगठन असम सांख्यलाघु संग्राम परिषद यानी कि एएसएसपी के अध्यक्ष मोहम्मद अली खलीफा ने कहा, यहाँ किसी युद्ध के एक मंजर की तरह लग रहा था। इन गांवों में 14 जेसीबी से लैस सैकड़ों पुलिस और सीआरपीएफ के जवान उतार दिए गए थे। जिला प्रशासन ने उन लोगों को हटाने के लिए 1500 सुरक्षा बलों को जुटा लिया था, जो पहले से ही अपने घरों से अस्थायी बस्तियों के लिए जिला प्रशासन की ओर से वादा की गई जमीन पर जाने को लेकर सहमत हो गए थे। इस घटना के विरोध में आज दिल्ली में असम भवन पर विरोध प्रदर्शन भी किए गए। अगली खबर है फरवरी 2020 में उत्तर पूर्वी दिल्ली में हुए दंगों के बारे में। दिल्ली की एक अदालत ने देखते हुए कि जांच एजेंसी पूरक बयान दर्ज करके मामले में दोष को कवर नहीं कर सकती, उत्तर पूर्वी दिल्ली दंगों से संबंधित एक मामले में 10 आरोपियों को डिस्चार्ज कर दिया। अतिरिक्त सत्र न्यायाधीश विनोद यादव ने मोहम्मद शाहनवाज, शाहरुख, राशिद आजाद, अशरफ अली, परवेज, मोहम्मद फैजल, राशिद मोनू और मोहम्मद नाम के आरोपियों को आरोप मुक्त कर दिया। इन सभी को आम आदमी पार्टी के पूर्व पार्षद ताहिर हुसैन के साथ घर को आदि को नष्ट करने के इरादे से आग या विस्फोटक पदार्थ को इस्तेमाल करने के लिए भारतीय दंड संहिता आईपीसी की धारा 436 के तहत गिरफ्तार किया गया था। और अब बात दिल्ली के Rohini Court की, जहां आज दोपहर को वकील की ड्रेस में आए हमलावरों ने गैंगस्टर जितेंद्र गोगी की हत्या कर दी। पुलिस ने दोनों हमलावरों को भी मार गिराया है। दिल्ली पुलिस कमिश्नर राकेश अस्थाना ने बताया कि जब गैंगस्टर गोगी को कोर्ट में सुनवाई के लिए ले जाया गया था तो दो आरोपियों ने उस पर गोलियां चलाई। पुलिस ने जवाबी कार्रवाई में दोनों हमलावरों को मार गिराया। उनमें से एक हमलावर पर पचास हजार रुपए का इनाम था। वकील ललित कुमार ने बताया कि हमलावर वकील की ड्रेस में आए थे। उन्होंने गोगी को लगातार तीन गोलियां मारी। गोगी सुरक्षा में जो दिल्ली पुलिस के लोग थे उन्होंने 25 से 30 गोलियां चलाई, जिसमें आरोपियों की मौत घटनास्थल पर हो गई। गोगी की अस्पताल में मौत हो गई। जितेंद्र मान दिल्ली का कुख्यात गैंगस्टर था, जिसे डेढ़ साल पहले एक रागनी गायिका की हत्या के आरोप में गिरफ्तार किया गया था। बताया जा रहा है कि उसकी हत्या विपक्षी गैंग सुनील उर्फ टिल्लू के गैंग की ही है।
और अब आखिर में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज शुक्रवार यानी 24 सितंबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में दूसरे दिन भी कोरोना के इकतीस हजार से ज्यादा नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से 24 घंटों में 318 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित बत्तीस हजार से ज्यादा मरीजों को ठीक किया गया और एक्टिव मामलों में एक हजार चार सौ अठहत्तर मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना संक्रमण के मामलों की संख्या बढ़कर करीब तीन करोड़ पैंतीस लाख हो गई है, जिनमें से अब तक चार लाख छियालीस हजार से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताजा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक चौरासी करोड़ से ज्यादा डोज दी जा चुकी है, जिनमें से बहत्तर लाख बीस हजार वैक्सीन की डोज पिछले चौबीस घंटों में दी गई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज़क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही देश और दुनिया के अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करें। न्यूज़क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।